परिचय देखो बेटा, यह कुतुब मिनार है क्या तुम जानते हो यह कितनी उची है? नहीं पिता जी ठीक है, मैं तुम्हें बताता हूँ वह 72.5 मीटर उची है हम किसी इमारत की उचाई का पता कैसे लगा सकते हैं, पिता जी? हम तृकोन मिती का उप्योग करके उसकी उचाई का पता लगा सकते हैं यह एक तृभुज की भुजाओं को मापने के लिए उप्योग की जाने वाली गडित की एक शाखा है पिता जी, क्या आप मुझे इसके बारे में और बता सकते हैं? हाँ, अवश्य क्यों नहीं? इस पार्ठ में आप सीखेंगे की तृभुजो सहित जमिती ये समस्याओं को कैसे हलका हैं? उद्देश इस पार्ठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे डिगरी और रेडियन में कोण को मापना कोडों को डिगरी से रेडियन तथा रेडियन से डिगरी में बदलना ट्रिकोण मेतिय फलनों का उप्योग करके जमेतिय समस्याओं को हल करना कोण कोण क्या है? चलिए, एक समतल में तीर की दिशा में एक पराक्रमी रेखा को OX से शुरू करते हुए उसके अंत बिंदू O के आसपास घुमाते हैं तथा थिती O P प्राप्त करते हैं तब इसे एक कोण X O P कहा जाता है यहाँ O X प्रारंबिक स्थिती है तथा O P अंतिम स्थिती है नियत बिंदू O है जो शीर्ष बिंदू कहलाता है एक कोण को धनातमक कहा जाता है यदि इसे घड़ी की विपरीद दिशा में वामा वर्त घुमती हुई रेखा से प्राप्त किया जाए तथा रणात्मक तब कहा जाता है यदि इसे घड़ी की दिशा में यानि दक्षणा वर्त घुमती हुई रेखा द्वारा प्राप्त किया जाए कोड डिगरी को कैसे मापते हैं? एक पूर्ण परिक्रमन में 360 डिगरी होते हैं एक पूरा वर्त 360 डिगरी का होता है आधा वर्त 180 डिगरी का होता है रेडियन को कैसे मापते हैं? रेडियन वर्त के केंद्र में एक चाप द्वारा बनाया गया कोण है जिसकी लंबाई त्रिज्या के बराबर होती है माना की आर त्रिज्या वाले एक वृत्य का केंद्र O है एक चाप AB बराबर R काटा गया है तब कोण AOB बराबर एक रेडियन है आर इकाई की त्रिज्या वाले एक वृत्य का परिमाप दो पाई गुणे R है इस प्रकार प्रारम्विक पक्ष का एक पूर्ण परिक्रमन दो पाई रेडियन का एक कोड कक्षांतरित करता है यदि त्रिज्या बराबर एक इकाई हो यदि हम L लंबाई का एक चाप खीशते हैं, तो यहाँ एक कोड कक्षांतरित करेगा, जो एक बटे R के बराबर होगा, जहां R वृत्त की तिर्ज्या है, तथा इसे हम इस प्रकार लिख सकते हैं, L बराबर R गुणे थीटा कोण? एक रेडियन बराबर 57 डिगरी 16 मिनट, तथा एक डिगरी बराबर 0.0746 रेडियन, उदाहरण, एक सम अश्ट भुज के कोडों को रेडियन में व्यक्त कीजिए, हल, एन भुजाओं वाले एक सम बहु भुज के अंतह कोडों का योगफल बराबर 2N रिण 4 लंब कोड है, एक अश्ट भुज में 8 भुजाएं होती है, एक सम अश्ट भुज का अंतह कोडों 2 गुडे 8 रिण 4 बटे 8 लंब कोड है, इसके बराबर 3 बटे 2 लंब कोड बराबर 3 बटे 2 गुडे 90 बराबर 135 डिगरी 180 डिगरी बराबर πाई रेडियन 135 डिगरी बराबर πाई बटे 180 डिगरी गुडे 135 रेडियन बराबर 3 पाई बटे 4 रेडियन उदाहरण कोण रिण 37 डिगरी 30 मिनट को रेडियन माप में व्यक्त कीजिए हल जैसा कि हम जानते हैं कि 180 डिगरी बराबर πाई रेडियन दिया गया है कोण डिगरी में बराबर है रिण 37 डिगरी 30 मिनट के जो की बराबर है 37 धन 30 बटे 60 के घटाव के जो की हल करने पर घटा 37.5 प्राब्थ होगा रेडियन में इसे इस प्रकार व्यक्त किया जाता है एक डिगरी बराबर पाई बटे 180 रेडियन रिण 37.5 डिगरी बराबर रिण पाई बटे 180 गुणे 37.5 रेडियन बराबर रिण 5 पाई बटे 24 रेडियन त्रिकोण मितिय फलन माना की एक पराक्रमी रेखा को O X से शुरू करके प्राब्थ किया गया एक कोण X O P बराबर किनी भी चार व्रित्तिय पदों में थीटा है माना की M1 X-O X पर P से कोई लंब पाध है दिर्दिष्ट लंबाई के रूप में O M तथा M P के संदर्भ में O M, M P तथा O P के एक दूसरे से अनुपात कोण थीटा के व्रित्तिय फलन या त्रिकोण में थीए अनुपात कहलाते है माना की O M बराबर X है M P बराबर Y तथा O P बराबर R जहां R 0 से बड़ा है हम विभिन व्रित्तिय फलनों को निम्न प्रकार से परिभाशत करते हैं M P बटे O P बराबर Y बटे R थीटा का साइन कहलाता है जिसे साइन थीटा के रूप में लिखा जाता है O M बटे O P बराबर X बटे R थीटा का को साइन कहलाता है जिसे cos theta के रूप में लिखा जाता है MP बटे OM बराबर Y बटे X जहां X 0 के बराबर नहीं है theta का tangent कहलाता है जिसे tan theta के रूप में लिखा जाता है OM बटे MP बराबर X बटे Y जहां Y 0 के बराबर नहीं है theta का cotangent कहलाता है जिसे cot theta के रूप में लिखा जाता है op बटे om बराबर r बटे x जहां x 0 के बराबर नहीं है theta का second कहलाता है जिसे sec theta के रूप में लिखा जाता है op बटे mp बराबर r बटे y जहां y 0 के बराबर नहीं है theta का cosecant कहलाता है जिसे कोसक थीटा के रूप में लिखा जाता है टी अनुपातों की परिभाशा से हमारे पास है थीटा का कोसक बराबर एक बटे थीटा का साइन थीटा का साइन शूनि के बराबर नहीं है थीटा का सेक बराबर एक बटे थीटा का कॉस ठीटा का कॉस शुन्य के बराबर नहीं है ठीटा का कॉट बराबर ठीटा का कॉस बटे ठीटा का साइन ठीटा का साइन शुन्य के बराबर नहीं है ठीटा का टैन बराबर ठीटा का साइन बटे ठीटा का कॉस ठीटा का कॉस शुन्य के बराबर नहीं है प्रिकोण मितिय फलन तब इसका मतलब है कि थीटा बराबर एन गुड़े पाई जहां एन कोई पूर्णांख है तीन मूल भूत त्रिकोण मितिय फलनों के मान निम्न है त्रिकोण मितिय फलन चार विर्तिय पादों यानि चतुर्थाशों को चित्र में दिखाया गया है पहले चतुर्थाश में सभी धनात्मक है द्वितिय चतुर्थाश में साइन तथा कोसेक धनात्मक है त्रितिय चतुर्थाश में टैंजेंट तथा कोटैंजेंट धनात्मक है चतुर्थ चतुर्थाश में कोसाइन तथा सिकेंट धनात्मक है याद करने के लिए सरल नियम है After School to College उप्रियुक्त वाक्य में A का अर्थ All होता है S का अर्थ Sign होता है T का अर्थ Ten होता है तथा C का अर्थ Cause होता है संबंधित वृत्पदों में इन अनुपातों का व्युत्करम भी धनात्मखी होता है त्रिकोण मितिय फ्हलन नीचे दी गई तालिका में सभी T अनुपातों के चिन्ह प्रत्येक चतुर्धांश में दिये गए है त्रिकोण मितिय फ्हलन त्रिकोण मितिय फ्हलनों के प्रांध यानी डोमेन तथा परिसर जैसा की हम पहले अध्यन कर चुके हैं कि कोड को एक वास्तविक संख्या के रूप में माना जा सकता है, अतह हम कोड को X से दर्शाते हैं, ना कि थीटा से. साइन फलन साइन फलन के लिए परिसर रिण एक से एक है. साइन फलन में X के समस्त मान है, अतह इसका डोमेन वास्तविक संख्या आर का समुच्च है कोसाइन फलन कोसाइन फलन के लिए परिसर रण एक से एक है कोसाइन फलन में X के समस्तमान है अतह इसका डोमेन वास्तविक संख्या आर का समुच्च है टैंजेंट फलन टैंजेंट के लिए परिसर तभी वास्तविक संख्याओं का समुच्च है Y का डोमेन बराबर X का टैन एक समुच्च है X वास्तविक संख्या के अंतरगत आता है X और 2N धन एक गुणा पाई बटे 2 के बराबर नहीं है जहां N कोई पूर्णांख है कोसेकेंट फलन के लिए परिसर एक समुच्च है Y वास्तविक संख्या के अंतरगत आता है Y एक से बड़ा है अत्वा बराबर है या Y रिण एक से छोटा है अत्वा बराबर है Y का डोमेन बराबर X का कोसेक एक समुच्च है X वास्तविक संख्या के अंतरगत आता है X, N गुड़ा πाई के बराबर नहीं है जहां N कोई पूर्णांख है Second फलन Second फलन के लिए परिसर एक सा मुच्च है Y वास्तविक संख्या के अंतरगत आता है Y रिण एक से छोटा है अथवा बराबर है या Y एक से बड़ा है अथवा बराबर है Y का डोमेन बराबर X का सेक एक सा मुच्च है X वास्तविक संख्या के अंतरगत आता है X और दो N धन एक गुड़ा πाई बटे दो के बराबर नहीं है जहां N कोई पूर्णांख है Co-Tangent फलन Co-Tangent फलन के लिए परिसर सभी वास्तविक संख्याओं का एक सा मुच्च है Y का डोमेन बराबर X का कौट एक सा मुच्च है X वास्तविक संख्या के अंतरगत आता है X N गुड़ा πाई के बराबर नहीं है जहां N कोई पूर्णांख है उदाहरण यदि थीटा का सेक बराबर वर्ग मूल दो और तीन गुणा पाई बटे दो छोटा है थीटा छोटा है दो से पाई है तब एक धन थीटा का टैन धन थीटा का कोसेक बटे एक धन थीटा का कोट रण थीटा का कोसेक का मान ग्याद कीजिए हल थीटा का सेक बराबर वर्ग मूल दो थीटा का कॉस बराबर एक बटे थीटा का सेक बराबर एक बटे वर्ग मूल दो थीटा का साइन वर्ग बराबर एक रिण थीटा का कॉस वर्ग बराबर एक रिण एक बटे दो बराबर एक बटे दो इस प्रकार थीटा का साइन बराबर धन रिन एक बटे वर्ग मूल दो अब तीन गुड़ा पाई बटे दो थीटा से छोटा है थीटा दो गुड़ा पाई से छोटा है जो यह बताता है कि थीटा चतुर्थ चतुर्थांश में नेथ है जिसका मतलब है कि sinθ रिणात्मक है एक धन थीटा का साइन बराबर एक बटे रिन एक बटे वर्ग मूल दो बराबर रिन वर्ग मूल दो अब एक धन थीटा का टैन धन थीटा का कोशक बटे एक धन थीटा का कौट रिन थीटा का कोशक बराबर एक धन रिन एक धन रिन वर्ग मूल दो बटे एक धन रिन एक रि रिण वर्गमूल दो बराबर रिण वर्गमूल दो बटे वर्गमूल दो बराबर रिण एक उधारण यदि थीटा एक धनात्मक नियून कोड है तब इस समीकरण 4 थीटा का कॉस वर्ग रिण 4 थीटा का साइन बराबर एक को हल कीजिए हल चार थीटा का कॉस वर्ग रिन चार थीटा का साइन बराबर एक या चार गुणे एक रिन थीटा का साइन वर्ग रिन चार थीटा का साइन बराबर एक या चार थीटा का साइन वर्ग धन चार थीटा का साइन रिन तीन बराबर शून्य जो की थीटा के साइन में एक द्विघाती ये समी करण है थीटा का साइन बराबर रन चार धन रिन वर्ग मूल चार वर्ग रन चार गुणे चार गुणे रिन तीन बटे दो गुणे चार बराबर रन चार धन रिन आठ बटे आठ बराबर एक बटे दो या रिण तीन बटे दो जैसा कि थीटा का साइन संख्यानुसार एक से छोटा या बराबर है इस प्रकार थीटा का साइन बराबर रिण तीन बटे दो असंभाव है इसलिए थीटा का साइन बराबर एक बटे दो बराबर तीस डिगरी का साइन अतह थीटा बराबर 30 डिगरी उदाहरण अन्य पाँच त्रिकोण मितिय फलनों के मान ग्याद कीजिए यदि थीटा का टैन बराबर 3 बटे 4 है वह थीटा तृतिय चतुर्थांश में है हल थीटा त्रितिय चतुर्थांश में है तथा त्रितिय चतुर्थांश में तैन थीटा और कौट थीटा धनात्मक है तथा साइन थीटा, कौस थीटा, सेक थीटा तथा कोसेक थीटा धनात्मक है थीटा का तैन बराबर तीन बटे चार यह बताता है कि थीटा का कौट बराबर एक बटे थीटा का टैन बराबर चार बटे तीन थीटा का सेक वर्ग बराबर एक धन थीटा का टैन वर्ग बराबर एक धन तीन बटे चार का वर्ग बराबर एक धन नौ बटे सोला बराबर पच्चिस बटे सोला यह बताता है कि थीटा का सेक बराबर रिण 5 बटे 4 इसका मतलब है थीटा का कौस बराबर रिण 4 बटे 5 थीटा का साइन वर्ग बराबर एक रिण थीटा का कौस वर्ग बराबर एक रिण 16 बटे 25 बराबर 9 बटे 25 यहाँ बताता है कि थीटा का साइन बराबर रिण 3 बटे 5 इसका मतलब थीटा का कोसेक बराबर रिण 5 बटे 3 दो कोडो के योगफल तथा अंतर के त्रिकोण मितिय फलन योगफल के सूत्र निम्न है अंतर के सूत्र निम्न है कुछ महत्व पूर्ण पढ़िणाम निम्न है असाधारण दृष्टि कोण निम्न है उदाहरण सिद्ध करें कि 75 डिगरी का साइन बराबर वर्ग मुल 6 धन वर्ग मुल 2 बटे 4 है हल हमें प्राप्त होता है वर्गमूल 6 धन, वर्गमूल 2 बटे 4 उदाहरण 15 डिगरी का कॉस का मान ग्याद कीजिए हल 15 डिगरी का कॉस बराबर 45 डिगरी, रिन 30 डिगरी का कॉस अर्थात कॉस 45 डिगरी, गुडे कॉस 30 डिगरी धन, साइन 45 डिगरी, गुडे साइन 30 डिगरी बराबर एक बटे वर्ग मूल दो गुडे वर्ग मूल तीन बटे दो धन एक बटे दो गुडे वर्ग मूल तीन धन एक त्रिकोण मितिय समीकरण त्रिकोण मितिय फलनो सहित एक चर का समीकरण त्रिकोण मितिय समीकरण कहलाता है त्रिकोण मितिय समीकरण का हल जिसके लिए शून्य एक से छोटा या बराबर है वह एक्स दो गुड़ा पाई से छोटा है प्रमुख हल कहलाता है नीचे दिया गया चित्र त्रिकोण मितिय समी करण को दिखाता है प्रमेय एक किनी भी वास्तविक संख्याओं X तथा Y के लिए X का साइन बराबर Y का साइन बताता है X बराबर N पाई धन रड़ एक की घात N Y जहां N कोई पूर्णा अंक है प्रमेय दो किनी भी वास्तविक संख्याओं X तथा Y के लिए X का कौस बराबर Y का कौस बताता है कि X बराबर 2N पाई धन रड़ य जहां N कोई पूर्णा अंक है प्रमेय तीन यदि X तथा Y पाई बटे दो के विशम गुणज न हो तब X का टैन बराबर Y का टैन बताता है कि X बराबर N पाई धन वाई जहां N कोई पूर्णा अंक है उदाहरण X बराबर 0 के लिए 2 sin X रिण 1 बराबर 0 को हल कीजिए हल हम बीजगणित की विधियों का उप्योग करते हुए sin X को हल कर सकते हैं हम तब X ग्यात करने के लिए अपने त्रिकोण मितिय ग्यान का उप्योग करते हैं X रिण 1 का 2 sin बराबर 0 X का 2 sin बराबर 1 X का Sine बढाबर 1 बटे दो Sine X बढाबर 1 बटे 2X का निर्देश कोण 30 डिग्री है जैसे कि 1 बटे 2 एक धनात्मक संख्या है तथा चतुर्थ 1 वा चतुर्थांश 2 में Sine फलन धनात्मक है तब X 30 डिग्री या 150 डिग्री होना चाहिए क्या आप जानते हैं? कोडों में प्रारंबिक अर्दरेखा तथा अंतिम अर्दरेखा की एक स्थिती है ऐसे कोडों को सह टर्मिनल के कोड कहा जाता है साइन, कौज तथा टैन गुड़क नहीं है सारांच आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संशेप में दोहराए कोड, उसके प्रारंबिक बिंदु के चारों और एक दी गई अर्दरेखा के घुर्णन की एक माप है रेडियन मापन बराबर पाई बटे 180 डिग्री डिग्री मापन बराबर 180 बटे पाई रेडियन थीटा का साइन वर्ग धन थीटा का कौस वर्ग बराबर एक थीटा का सेक वर्ग बराबर एक धन थीटा का टैन वर्ग थीटा का कोसेक वर्ग बराबर एक धन थीटा का कौट वर्ग पहले चतुर्थांश में सभी धनात्मक है द्वितिये चतुर्थांश में साइन तथा कोसेक धनात्मक है त्रितिये चतुर्थांश में टैंजेंट तथा कोटैंजेंट धनात्मक है चतुर्थ चतुर्थांश में कोसाइन तथा सेकेंट धनात्मक है त्रिकोन मितिय फलनों सहेत एक चर का समीकरण त्रिकोन मितिय समीकरण कहलाता है एक त्रिकोन मितिय समीकरण का हल जिसके लिए शून्य एक से छोटा या बराबर है मुख्य हल कहलाता है